के आधार पर भारतीय वायुसेना के दो स्वदेश निर्मित light combat aircraft Tejas Mark one कुछ ही पलों में बाएं से आते हुए अपनी बमबारी से दुश्मन के टैंक कॉलम्स को ध्वस्त करेंगे। इसे कोऑर्डिनेटेड एयर ऑपरेशंस भी कहा जाता है। देवी और सज्जनों, अपना ध्यान बाएं रखें। उदीयमान भारत की प्रतिभा और प्रतिबद्धता का प्रतीक तेजस, नए भारत का नया लड़ाकू विमान, आत्मनिर्भरता की बुलंदियां छूता हिंदुस्तान।
ସିଧାସଳଖ ଚିତ୍ର ଦେଖାଉଛୁ ଯେଉଁଠି ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ଉପସ୍ଥିତ ଅଛନ୍ତି ଏବଂ ପୋଖରାନରେ ଭାରତୀୟ ବାୟୁସେନା ନିଜର ଶକ୍ତି ସାମର୍ଥ୍ୟ କିଭଳି ରହିଛି ତାହା ପ୍ରଦର୍ଶନ କରୁଛି।
आप देखेंगे बाएं बमबारी के लिए आगे बढ़ता नजर आएगा।
ଅର୍ଥାତ୍ ଭାରତୀୟ ବାୟୁସେନାର ସମରାଭ୍ୟାସ ହେଉଛି ସିଧାସଳଖ ଚିତ୍ର ଯେଉଁଠି ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ନରେନ୍ଦ୍ର ମୋଦି ବର୍ତ୍ତମାନ ଉପସ୍ଥିତ ଅଛନ୍ତି।
देवी और सज्जनों, बाएं से उड़ान भरते हुए एल के तेजस अपने प्रलयकारी प्रहार से दुश्मन पर बमबारी करते हुए कुछ ही पलों में आपके सामने से गुजरेगा।
ବର୍ତ୍ତମାନର ସରକାର ସର୍ବଦା ସାମରିକ ଶକ୍ତି କିଭଳି ଭାବରେ ବୃଦ୍ଧି ପାଇବ ଏବଂ ଦେଶ କେମିତି ସୁରକ୍ଷିତ ରହିବ ସେ ଦିଗରେ ଯଥେଷ୍ଟ ଗୁରୁତ୍ୱ ଦେଉଥିବା ବେଳେ ଆମେ ଦେଖୁଛେ ସାମରିକ ସ୍ତରରେ ବିଭିନ୍ନ ଅସ୍ତ୍ରଶସ୍ତ୍ର କଥା କୁହନ୍ତୁ ବା ସାମରିକ ସ୍ତରରେ ଭାରତ କେମିତି ଆହୁରି ଶକ୍ତିଶାଳୀ ହୋଇପାରିବ ସେ ଦିଗରେ ପ୍ରାଥମିକତା ଦେଇ ଆସୁଛନ୍ତି ଏବଂ ଗୁରୁତ୍ୱ ଦେଇ ଆସିଛନ୍ତି।
रेंज की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए ये एयरक्राफ्ट केवल भरण द्वारा अपनी युद्ध क्षमता को दर्शा रहा है। अपना ध्यान बाएं ले जाएं।
ଏହି କ୍ରମରେ ପୋଖରାନରୁ ଆପଣ ଚିତ୍ର ଦେଖୁଛନ୍ତି ଯେଉଁଠି ଭାରତୀୟ ବାୟୁସେନା ପକ୍ଷରୁ ସମରାଭ୍ୟାସ କରାଯାଉଛି ଏବଂ ଖୋଦ୍ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ନରେନ୍ଦ୍ର ମୋଦି ଏହି ସମରାଭ୍ୟାସର ଚିତ୍ର ଦେଖୁଛନ୍ତି।
गलत एवियोनिक्स एकीकृत सिस्टम प्रणाली, आधुनिक हथियार।
ଆପଣ ଦେଖୁଛନ୍ତି ଚିତ୍ର, ଏ ହେଉଛି ଶକ୍ତିଶାଳୀ ତେଜସର ପରାକ୍ରମ, ଅର୍ଥାତ୍ କିଭଳି ଶତ୍ରୁପକ୍ଷଙ୍କୁ ମାତ୍ ଦେଇପାରିବ, ଆକାଶରେ କିଭଳି ଚକ୍କର କାଟିପାରେ ତେଜସ୍, ତାର ନମୁନା ବା ତାର ଉଦାହରଣ ଛାଡୁଛି ବାୟୁସେନା ଏବଂ ଯାହାକୁ ଉପଭୋଗ କରୁଛନ୍ତି ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ନରେନ୍ଦ୍ର ମୋଦି।
युद्ध के समय सूचना एकत्रित करने के लिए हमारी सेना के पास इंटेलिजेंस, सर्वेलेंस और के विभिन्न सिस्टम्स हैं। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि सबसे ऊंचे लेवल पर सर्वेलेंस सैटेलाइट्स तथा मध्य लेवल पर रिमोटली पायलट एयरक्राफ्ट या आरपीए हेरॉन है। इसके अलावा लो लेवल पे दो सौ मीटर से लेकर दो सौ अस्सी किलोमीटर तक की दूरी के विभिन्न सर्वेलेंस ड्रोन्स जैसे सर्वे ड्रोन और मिनी रिमोटली पायलटेड एयरक्राफ्ट दिन और रात के समय सूचना एकत्रित करते हैं। ये सारे सिस्टम्स एक नेटवर्क वातावरण में ऑपरेट करते हुए दुश्मन का एग्जैक्ट लोकेशन हायर हेडक्वार्टर को भेजते हैं। इस सूचना के आधार पर हायर हेडक्वार्टर ने हमारे सशक्त पिनाका और Grad long range rocket launcher systems को मोबिलाइज करने का ऑर्डर पास किया है।
अब अपना ध्यान आधा दाहिने ब्लैक स्क्रीन के पास खुली जमीन पर ले जाएं, जहां छह ग्रैड लॉन्चर्स फायर करने के लिए तैयार हैं। ये रॉकेट सिस्टम कुछ ही देर में टारगेट लॉक होते ही अपने रॉकेट के विनाशकारी फायर से तकरीबन अठारह किलोमीटर दूर दुश्मन के कमांड और कंट्रोल हेडक्वार्टर्स को बर्बाद करेंगे।
ଏ ହେଉଛି ସମରାଭ୍ୟାସର ଚିତ୍ର, ଆମେ ଆପଣଙ୍କୁ ସିଧାସଳଖ ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଖାଉଛେ ଯେଉଁଠି ତେଜସ୍ ଉଡ଼ିବା ପରେ କେଉଁଠି ଶତ୍ରୁପକ୍ଷ ଅଛନ୍ତି ବା ଟାର୍ଗେଟ କେଉଁ ଜାଗାରେ ହେବ ତାହା ଅନୁଧ୍ୟାନ କରିବା ପରେ ହାଇ ହେଡକ୍ୱାର୍ଟରକୁ ଏ ସମ୍ପର୍କରେ ସୂଚନା ଦେଇଥାଏ ଏବଂ ସୂଚନା ଦେବା ପରେ ମିଜାଇଲ କିଭଳି ଭାବରେ ପ୍ରସ୍ତୁତ ହୋଇଥାଏ, ରକେଟ୍ କିଭଳି ଭାବରେ ମାଡ଼ ହୋଇଥାଏ, ତାର ଏ ହେଉଛି ସମରାଭ୍ୟାସ। ଯଦି ଭାରତକୁ କେବେ କିଏ ଆକ୍ରମଣ କରେ ବା ସେଭଳି ପରିସ୍ଥିତି ସୃଷ୍ଟି ହୁଏ, ତାହେଲେ ବାୟୁସେନା କିଭଳି ଭାବରେ ଜବାବ ଦେବ, ସେ ନେଇ ବାୟୁସେନା କେତେ ଦୂର ପ୍ରସ୍ତୁତ ଅଛି, ଏ ହେଉଛି ତାର ଉଦାହରଣ ବା ତାର ସମରାଭ୍ୟାସ। ଏବଂ ଯେଉଁଠି ଖୋଦ୍ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ଉପସ୍ଥିତ ଅଛନ୍ତି ଏବଂ ଏହି ସମରାଭ୍ୟାସକୁ ଦେଖୁଛନ୍ତି, ଉପଭୋଗ କରୁଛନ୍ତି ଏବଂ ଭାରତୀୟ ବାୟୁସେନାର ଶକ୍ତି କ'ଣ, ସାମର୍ଥ୍ୟ କ'ଣ, ଏ ଚିତ୍ର ମଧ୍ୟ ବହୁତ କିଛି ବୟାନ କରୁଛି।
के बाद अब पिनाका अपने प्रलयकारी प्रहार दुश्मन का विनाश करेगा। अपना ध्यान बाएं ले जाएं, जहां आप छह पिनाका मल्टी बैरल रॉकेट सिस्टम्स को देख सकते हैं। आत्मनिर्भर भारत पहल के अंतर्गत एक सौ पचहत्तर एम्यूनिशन कैटेगरीज में से एक सौ चौवन कैटेगरीज को अब स्वदेश में ही निर्मित किया जा रहा है। इसमें पिनाका रॉकेट भी शामिल है। अब आप पिनाका के विध्वंसकारी फायर को किसी भी क्षण दुश्मन के कमांड तथा कंट्रोल हेडक्वार्टर के बचे हुए दस्तों को नेस्तो नाबूद करते हुए देखेंगे। अपना ध्यान बाईं तरफ रखें। पिनाका शब्द पिनाक से लिया गया है। पिनाक भगवान शिव के धनुष का नाम है, जिसे उन्होंने ऋषि परशुराम को धर्म की रक्षा के लिए भेंट किया था, ताकि राक्षसों का विनाश हो सके। यक्ष स्वरूपाय जटाधराय पिनाक हस्ताय सनातनाय दिव्याय देवाय दिगंबराय तस्मै कराय नमो शिवाय।
ଆପଣ ଦେଖୁଛନ୍ତି ବର୍ତ୍ତମାନ ପିନାକ ରକେଟ୍ କିଭଳି ଭାବରେ ଲକ୍ଷ୍ୟଭେଦ କରେ, ସେ ନେଇ ବର୍ତ୍ତମାନ ସମରାଭ୍ୟାସ ଜାରି ରହିଛି। ଏବଂ ପିନାକ ରକେଟ୍ ଏ ହେଉଛି ପିନାକା ଶବ୍ଦରୁ ଆସିଥିବା କୁହାଯାଏ ଏବଂ ପିନାକା ଶବ୍ଦ ହେଉଛି ଶିବଙ୍କ ଧନୁ ଏବଂ ଶିବଙ୍କ ଧନୁକୁ ପିନାକା ବୋଲି କୁହାଯାଏ।
अब आप स्क्रीन पर लाइव आरपीए फुटेज के द्वारा इनसैट और पिनाका रॉकेट सिस्टम के प्रहार से दुश्मन के कमांड और कंट्रोल हेडक्वार्टर को बर्बाद होते हुए देख सकते हैं।
ତେଣୁ ଯେତେବେଳେ ଶିବ ନିଜ ଧନୁ ଋଷି ପରଶୁରାମକୁ ଧର୍ମ ରକ୍ଷା ପାଇଁ ଅର୍ପଣ କରିଥିଲେ, ସେ ସମୟରେ ପିନାକ ଧନୁର କଥା ସାମ୍ନାକୁ ଆସେ ଏବଂ ଅନେକ ଚର୍ଚ୍ଚା ହୁଏ। ଏବଂ ଭାରତ ମଧ୍ୟ ପିନାକ ରକେଟର ବ୍ୟବହାର କରେ ଏବଂ ପିନାକ ରକେଟ ଭାରତ ପାଖରେ ମହଜୁଦ ରହିଛି।
भारतीय नौसेना स्वदेशीकरण से सशक्तिकरण की ओर अग्रसर है।
ତାର ଶକ୍ତି ସାମର୍ଥ୍ୟ କିଭଳି ଭାବରେ ରହିଛି, କିଭଳି ଦୂରରେ ଥିବା ଶତ୍ରୁପକ୍ଷଙ୍କ କ୍ୟାମ୍ପକୁ ଟାର୍ଗେଟ କରିପାରେ, ସେ ନେଇ ବର୍ତ୍ତମାନ ସମରାଭ୍ୟାସ ଜାରି ରହିଛି।
देश में निर्मित एयरक्राफ्ट कैरियर विक्रांत, विशाखापट्टनम, कोलकाता और दिल्ली क्लास डिस्ट्रॉयर्स, शिवालिक और ब्रह्मपुत्र क्लास फ्रिगेट्स आत्मनिर्भर भारत की तरफ दृढ़ निष्ठा का प्रतीक है। नौसेना के carrier task force, surface action groups, replenishment groups एवं सबमरीन अपने निर्धारित जगह पर तैनात होकर इंटीग्रल एवं शोर एयर सपोर्ट से सर्वेलेंस कर रहे हैं। नौसेना के मरीन कमांडोज या मार्कोस विजिट, बोट सर्च एवं सीजर यानी कि पीबीएसएस ऑपरेशन करके दुश्मन की हथियार आपूर्ति पर नाकाबंदी करते हैं और जंग की सामग्री के पहुंचने में अवरोध पैदा करते हैं। इसके अंतर्गत थल सेना और वायु सेना के साथ मिलकर नौसेना अपनी योजना के मुताबिक ऑपरेशन को जल मार्ग से तेजी से आगे बढ़ा रही है।
इस समय हमारी वायुसेना ने दुश्मन के एयरबेस और महत्वपूर्ण कमांड कंट्रोल और कम्युनिकेशन सेंटर को अपने सटीक फायर से बर्बाद कर दिया है। वायुसेना के द्वारा किए गए ऑफेंसिव काउंटर एयर ऑपरेशंस की वजह से फेवरेबल एयर सिचुएशन हासिल कर ली गई है। इस वजह से थल सेना के ऑपरेशन में हवाई हमले का खतरा काफी हद तक कम हो गया है। इन ऑपरेशंस का फुटेज अभी आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं। देवी और सज्जनों, इस प्रकार भारतीय सेनाएं थल, जल और वायु के द्वारा आक्रमण करके दुश्मन को चारों दिशाओं से बर्बाद कर रही हैं। तीनों सेनाएं अपनी समस्त शक्ति और इंटीग्रेटेड जॉइंट ऑपरेशन का दुरुस्त उदाहरण देते हुए राष्ट्रीय सुरक्षा की प्रतिबद्धता को दर्शा रही हैं।
आप अपना ध्यान ब्राउन रिज के दाहिने किनारे पर डिप्लॉयड चार रडार्स पर ले जाएं। आपकी सुविधा के लिए ये रडार्स टी, डब्ल्यू, बी और आर स्क्रीन से दर्शाए गए हैं। बाएं से दाहिने टी से दर्शाया three D T C R radar, W से दर्शाया weapon locating radar Swati, B से दर्शाया battlefield surveillance radar medium range या B F S R M R और आर से लॉन्ग रेंज सिस्टम डिप्लॉयड है। इनके द्वारा दी गई सूचना के आधार पर हायर कमांडर ने आत्मनिर्भर भारत अभियान के अंतर्गत निर्मित धनुष और शारंग मीडियम आर्टिलरी गन्स के प्रभावशाली फायर से दुश्मन को बर्बाद करने का आदेश दिया है। मीडियम आर्टिलरी गन्स के फायर को गाइड करने के लिए एक थल सेना की recce and observation Chetak helicopter को दिशा देने के लिए भेजा गया है।
अब आप अपना ध्यान पूरा दाहिने ले जाएं। यहां से सात किलोमीटर दूर आप धनुष और शारंग गन सिस्टम के फायर को देख सकते हैं, जो आपको फ्लैश के जरिए दिखेगा। ये दोनों गन सिस्टम चेतक हेलीकॉप्टर के द्वारा दिए गए डायरेक्शन का इस्तेमाल करके विनाशकारी प्रहार से टारगेट ग्रुप दो को बर्बाद करेंगे। टारगेट ग्रुप दो पर धनुष और शारंग की भारी गोलाबारी से दुश्मन के फ्यूल डिपो और आर्टिलरी गन पोजीशन का विनाश, धुएं का गुबार और धुएं के गुबार में चूर चूर होता दुश्मन का अहंकार।
इन सभी गन्स की फायर का समन्वय भारत में ही निर्मित शक्ति फायर कंट्रोल सिस्टम के द्वारा किया जा रहा है, जिसका विवरण आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। लॉन्ग रेंज फायर में मौसम की वजह से पड़ने वाले प्रभाव को कम करने के लिए इंडियन मीटियोरोलॉजिकल डिपार्टमेंट द्वारा बनाए गए मौसम ऐप तथा थल सेना के द्वारा विकसित अनुमान ऐप को इस्तेमाल किया जाता है, जिसे आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। शारंग और धनुष स्टोर आर्टिलरी गन सिस्टम्स हैं, जिनको फायर करने से पहले गन एरियाज में हाई मोबिलिटी छह बाई छह गन टोइंग व्हीकल द्वारा लाया जाता है। इसी का एक उदाहरण आप अपने बिल्कुल सामने दाहिने से बाएं हरकत करते हुए देख सकते हैं।
इन्हीं के साथ आत्मनिर्भर भारत अभियान के अंतर्गत निर्मित के नाइन वज्र को इनके पीछे हरकत करते हुए देख सकते हैं। के नाइन वज्र एक सेल्फ प्रोपेल्ड सिस्टम है जो लड़ाई के दौरान किसी गन टोइंग व्हीकल यानी जी टी बी के बिना टैंक और मैकेनाइज्ड फोर्सेस के साथ हरकत कर सकता है। इनडायरेक्ट फायर के अलावा artillery guns direct firing role में भी इस्तेमाल की जाती हैं। देवी और सज्जनों, अपना ध्यान दाहिने ले जाएं। कुछ ही पलों में आप इसका उदाहरण राइट फिंगर के दाहिनी तरफ देखेंगे, जहां तीन के नाइन वज्र तैनात हैं। इनके साथ सबसे बाईं तरफ ग्रीन फ्लैग से दर्शाया गया वाहन कैरियर कमांड पोस्ट ट्रैक्ट कहलाता है, जो इस वेपन सिस्टम के फायर का समन्वय करता है। ये गन सिस्टम भारत चीन सीमा पर भी तैनात किया गया है। टारगेट एक्विजिशन करते ही ये गन्स अपने डायरेक्ट फायर द्वारा टारगेट ग्रुप सात पर दुश्मन के टैंक्स को बर्बाद करेंगी। देवी और सज्जनों, अपना ध्यान टारगेट ग्रुप सात पर ले जाएं। स्वदेश निर्मित के नाइन वज्र हर इलाके में मैकेनाइज्ड फोर्सेस को मैचिंग क्रॉस कंट्री गतिशीलता प्रदान करता है। इनडायरेक्ट फायरिंग रोल में अड़तीस किलोमीटर, डायरेक्ट फायरिंग रोल में एक किलोमीटर तक की दूरी के टारगेट को बर्बाद करने की क्षमता रखता है। उच्च फायर गति से तीस सेकंड में तीन गोले दागने में सक्षम के नाइन वज्र हर फौलाद को भेदने की महारत रखता है। जिसकी अस्थि से वज्र बना ये उस दधीची का अंशदान, सब कुछ माटी पर वार दिया, ये उस प्रताप का स्वाभिमान, ये उस प्रताप का स्वाभिमान।
हमारी वायुसेना और आर्टिलरी के डायरेक्ट और इनडायरेक्ट सटीक गोलाबारी से दुश्मन को काफी नुकसान पहुंचा है। अगर आप अपना ध्यान बाएं तरफ ले जाएं तो आप थल सेना के रेकी दस्ते हाई मोबिलिटी रेकी व्हीकल का इस्तेमाल करते हुए देखेंगे। ये दस्ते दुश्मन की सूचना प्राप्त करने के लिए एरिया लेफ्ट फिंगर की तरफ तेजी से बढ़ते हुए देख सकते हैं। इनके द्वारा दी गई सूचना के अनुसार हाई हेडक्वार्टर ने आधुनिक टेक्नोलॉजी का उपयोग करते हुए स्वॉर्म ड्रोन से दुश्मन पर प्रहार करने का निर्णय लिया है। इन हाई टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म्स और सिस्टम्स को सही इंटीग्रेशन और ऑपरेशनल प्लान में शामिल करने के मद्देनजर भारतीय सेना ने वर्ष दो हज़ार चौबीस को ईयर ऑफ टेक्नोलॉजी एब्जॉर्प्शन घोषित किया है। देवी और सज्जनों, अभी टॉप अटैक म्यूनिशन का इफेक्ट देखने के लिए अपना ध्यान एरिया ऑरेंज एरो की तरफ ले जाएं, जहां पर आप इन अटैक स्वॉर्म ड्रोन्स का टॉप अटैक स्ट्राइक देख सकते हैं।
देवी और सज्जनों, रेकी दस्तों की दी गई सूचना के आधार पर आईसीवी बीएमपी टू सारथ सारथी की तरह युद्ध को दिशा देने के लिए एडवांस करेगा। इनके एडवांस को लीड करने के लिए इनके रेकी दस्ते के तीन आईसीवी बीएमपी टू आगे बढ़ रहे हैं। बाएं वाले दोनों B M P ten metre short span bridge system तथा सर्वत्र ब्रिजिंग सिस्टम के द्वारा रुकावट को पार।